हलचल से जाने घर में लड़का है या लड़की। नमस्कार दोस्तों, आप लोग को मेरा चैनल Pregnancy mom में स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस प्रेगनेंसी वीडियो में जानेंगे कि गर्भावस्था के दौरान एक गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु के हलचल से कैसे जान सकते हैं कि वो मतलब कि घर में पलने वाला शिशु लड़का है या लड़की, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, ठीक है। दोस्तों, क्या होता है जब एक महिला गर्भवती होती है तो उन गर्भवती महिला को जानने की जिज्ञासा रहती है कि उनके घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की, या फिर उनके घर वालों को भी जानने की जिज्ञासा रहती है कि गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की, ठीक है। और इसके लिए वो लोग बहुत सारे उपाय करते रहते हैं या फिर लक्षण के द्वारा जानना चाहते हैं कि एक गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की। दोस्तों, आप लोग को पता है कि भारत में लिंग जांच करवाना कानूनन अपराध है। आप लोग भारत में लिंग जांच नहीं करवा सकते, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ उपाय है या फिर लक्षण है जिसके द्वारा आप जान सकते हैं कि एक गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की। और दोस्तों, जब एक महिला गर्भवती होती है तो उन गर्भवती महिला के शरीर में हार्मोन्स के बहुत उतार चढ़ाव देखे जाते हैं। साथ में एक गर्भवती महिला शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से भी परेशान रहती है। और गर्भावस्था के दौरान हर एक गर्भवती महिला के शरीर में हार्मोन्स के परिवर्तन देखे जाते हैं, लेकिन हार्मोन्स का जो परिवर्तन होता है हर एक गर्भवती महिला के शरीर में अलग-अलग होता है, ठीक है। और दोस्तों, इतने में मैं कह देती हूँ कि मेरा चैनल कोई लिंग भेदभाव को सपोर्ट नहीं करता है। मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि जो गर्भवती महिला को जो जानने की जिज्ञासा है, उन जिज्ञासा को शांत करने के लिए मैं वीडियो बनाती हूँ, बाकी मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं कि शिशु के हलचल से कैसे जान सकते हैं कि घर में लड़का है या लड़की, उसके बारे में। दोस्तों, अगर गर्भावस्था का चौथा, तीसरा या इतने महीने में अगर एक गर्भवती महिला को शिशु का मूवमेंट या फिर बच्चे का जो हलचल पता चलता है तो माना जाता है कि ये एक घर में लड़की होने का ही संकेत है, ठीक है। और गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला को उसके बच्चे का मूवमेंट या फिर हलचल पाँच महीने के आसपास या फिर छठे महीने में पता चलता है तो माना जाता है कि ये एक घर में लड़का होने का ही संकेत है। तो दोस्तों, यही था कि हलचल से कैसे जाने घर में लड़का है या लड़की, उसके बारे में। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा मेरा वीडियो, या फिर आगे कुछ टॉपिक में जानना चाहता है मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके सामने जो नोटिफिकेशन का बेल है वो प्रेस करके ऑल करके रख दीजिएगा, ताकि मैं आगे ऐसे प्रेगनेंसी टिप्स लाऊं तो आपको पहले ही नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।